इस्कूल हम लोग इस वज़े से नहीं भेज रहा है कि एक तो पहले हमाना बच्चा छोटा है फिली स्कूल में बढ़ता है तिन साल का बच्चा है और आज कल बच्चा चोरों का मीडिया में और बाट्चाप पे दना फैल रहा है कि उसको भेजना सही नहीं समझ रहे हैं हम ल कुछ नीच हो गई बच्चे को उसका जुम्मेदार कौन होगा हम आप भी रोप रहे हैं घर वाले भी सभी लोग रोप रहे हैं कि अभी बच्चे को नहीं बेजो तो अभी हम बेजना नहीं चाहते बच्चे को अपना और क्या है इतनी दहसत फैली हुए हम लोगों के लगवग लगवग तो सभी परीजनों को इस परकार की दहसत होगी जब हमें है तो उनको भी होगी और सबके घर में जाके तो पोछ्टे नहीं है लेकिन अपने से अंदाजन लगाए जा सकता है तो कब तक ऐसे अपने बच्चे को आप इसकूल नहीं भी जब तक दस पंद हमें बच्चा चोरी का गिरौए है और वो पकडा-धगडी कर रहा है इस पर से काफी जो है यहां के प्पलेक भैवी ठैब है और वह है यह यह कूर सरा सर गलत है यहां पन्नाजिले में वहीि भी बच्चा चोड के ना तो है, ना तो वो संचलित है, ना तो वो कोई भी ऐसी चीजें प्रकास में आई है, इस चीज को लेकर के एक दू जगे की गटनाये भी कोई भी बाहरी व्यक्ति, कोई साड़ी बेचने वाला आ रहा है, कोई अन्य चीजों के लिए आ रहा है, उसको ये भ्रामप रूप स संचालित नहीं है, आपके चैनल के मात धहम से में विशेश रूप से सभी से आगरे टर रहा हूं, कि इस भ्रामप के प्रचार में न पड़े, कि कोई भी ऐसे कृत्त न करे, जो कानून विवस्था की इस्थित निर्मित हो सके, और बाद में वो कोई ऐसी बड़ी घटना खाकित हो सके, इसलिए इस भ्रामप के प्रचार से बचे हैं, जैसे पतना में था, वो तिदिनी के लोग बाग आये थे, उनके रिकार्ड भी देखा दिया, उसमें कोई अधिक प्रक्रण नहीं है, इसी तरह से एक अगल औरत मिली थी रक्सवा में, उसमें भी कोई ऐसी सक बात नहीं आई, जो जहां जहां पर ये लोग संकास्पत कर रहे हैं, वो सभी जाज तस्दीक में जो है दरत पाई गई है, और कोई भी बच्चे चोर नहीं है, ये जो शहर भर में फैला हुआ अफा है कि बच्चे चोर भूम रहे हैं, यही एक मात्र कारण है वर्तमान में पिछले दो-तीन दिनों से कि हमारी शाला में बच्चे की उपस्तिती बहुत कम है, और हमारी दक्षिता का जो कारेक्रम चल रहा है, जो बूस्टर कारेक्रम दक्षिता का हमारे शाशन के द्वारा चला जा रहा है, ये जो अपवाय शहर भर में चलाई गई है, कि हमारे शह बच्चों को आसुरक्षित हो जाने की स्थिती में आसुरक्षा की भावना के कारण नहीं बेच रहे हैं इसको हमने बच्चों को व्यक्तिगत रूप से जो अभिवावक हमारे कल तक आये थे उनको व्यक्तिगत रूप से निवेदन किया है कि आप नियमेत रूप से बच्च करें और नियमित स्कूल आई जिससे हमारा बूस्टर कारेक्रम जो दक्षिता का चल रहा है वो हम सफलता पूर दे पढ़ावित हो रही है और जहुं changing करें जैने पूरे अगर हमारे बूस्टर कारेक्रम देख्शिता के लिए चलाया जा रहा है झाल झाल